प्यारे विद्यार्थियों, आज हम लोग सातवी कक्षा की गड़ित के अभ्यास दो दसम लोग, दो क्यों प्रश्णों को हल करना सीखेंगे तो देखिए, अभ्यास दो दसम लोग, दो का पहला प्रश्ण है गुड़ा कीजिए अच्छा एक समस्या आप लोगों के सामने आ रही होगी, यदि आप लोगों ने किताबें नहीं खरीदी होगी चुकि देखिए, पुरानी किताबें जो पिछले साल आप लोगों ने पढ़ी हैं, वह किताबें इस बार बदल दी गई हैं तो पुरानी किताबों वगर आप यह सवार ढूंडेंगे तो नहीं मिलेगा तो नई किताबों के ही यह प्रश्ण है तो देखिए यहां पर गुड़ा कीजिए बेहद ही आसान प्रश्ण है पाच गुड़े माइनस नव अब देखिए यहीं पर इसे हम बगल में हल कर दे रह लुष्ण है चिन्हों की संख्या सम रहती है तब उत्तर हमेशा धनात्मक होता है और चिन्हों की संख्या अगर बिसम रहती है तो हमेशा उत्तर आपका रिडात्मक आएगा गुड़ा के लिए आप यह नियम याद कर लिजिए जब हम किन्ही दो तीन चार-पाँच ऐसा क किसी भी संख्या में ऐसा गुडा करते हैं तो अगर रिण चिन्हों की संख्या बिसम है तब तो आपका गुड़न फल रिणात्मक आएगा और उनकी संख्या सम है तो आपका उत्तर धनात्मक आएगा तो आप यहां बताईए क्या रिण की संख्या सम है या बिसम है तो आप यहीं उततर है, बिल्कुल मौखिक उततर 5 का पहाला 9 बार पढ़ लिजिया 9 का पहाला 5 बार 9,45 माइनस इसले लगा लिया क्योंकि माइनस यहीं पर था गर इसमें भी माइनस होता तब हमारा उततर धानात्मा काथा तो चलिए दूसरा पार्ट इसका देख लिए, तीन गुड़े माइनस 32, अब आप बताईए, मने रिड की संख्या सम है या भी सम, तो आप कहेंगे भी सम है, क्योंकि एक ही है, तो उत्तर आपका यहाँ पर माइनस में आएगा, तो आप तीन से 32 में गुड़ा कर लीजिए भ माइनस 27 गुड़े जीरो, अच्छा आप यह बताईए, किसी भी संख्या में अगर आप जीरो से गुड़ा करेंगे, तो आपका उत्तर क्या आएगा, तो आपका उत्तर जीरो हो जाएगा, किसी भी संख्या में आप अगर जीरो से गुड़ा करेंगे, तो उत्तर जीरो तो यहां पर आपका उत्तर जीरो आएगा अब आप कहेंगे कि माइनस की संख्या तो बिसम है एक है तो यहां माइनस लगा दीजिए नहीं क्योंकि जीरो ना तो रिड़ पूरणांक है ना तो धन पूरणांक है इसलिए यहां चिन्न कोई भी नहीं लेगेगा 21 गुड़े माइनस 9 फोर्थ पार्ट में देखिए 21 गुड़े माइनस 9 तो आप देखिए यहाँ जो रिण की संख्या है बिसम है एक ही है तो उत्तर हमारा रिडात्मक होगा 9 एकम 9 और 9 दुनी 18 माइनस 189 आपका यह उत्तर आ जाएगा तो मैं देख रहा है इसमें इसी प्रकार के प्रश्ण है अब ऐसे ही सारे प्रश्णों को आप हल कर लीजिए यह दोनों माइनस लगा होगा तो आपका उत्तर धनात्मक होगा और एक में रहेगा तो उत्तर आपका रिडात्मक आ जाएगा कुछ सवालों में इसमें दोनों में माइनस लगा दिया जैसे एक सवाल आप लेख देजिए फिप्ट पार्ट इसमें दिया है माइनस बारा अगुडते माइनस सोला तो अब आप देखिए कि यहाँ पर देखिए दो माइनस है तो इनकी संख्या सम हो गई तो आपका उत्तर धनात्मक आएगा रिडात्मक कभी भी नहीं आएगा अभी तीन माइनस हो जाए एक संख्या हम और लिखे देए इसके बगल कि माइनस चार तब फिर आपका उत्तर रिडात्मक हो जाएगा तो आप ध्यान देना कि अगर रिण संख्याएं रिण पूर्डांग आपके सम हैं तो आपका उत्तर धनात्मक और विशम है तो रिणात्मक तो यहाँ पर संख्या सम हो गई दो माइनस हो गई दो सम संख्या है तो उत्तर आपका धनात्मक आएगा अब बस बारा से सोला में गुड़ा कर लीजिए तो कैसे करेंगे बार चंग 72 के दो हासिल आपके साथ बारा एक कम बारा बारा साथ उन्नीस तो एक सुबान बे आपका उत्तर आ गया भी हां रिण नहीं लगेगा तो अब हम समझ रहे हैं कि आप पहला प्रश्ण पूरा हल कर लेंगे तो अब दूसरे प्रश्ण पी बिल्कुल ऐसे ही है उस में भी कह रहा है गुड़ा कीजिए तो दूसरे प्रस्ण में भी गुड़ा के लिए ही बोल रहा है तो देखिये पहला सवाल इसका देख लेते माइनस तेरा गुड़े हैं माइनस तेरा गुड़े माइनस जीरो माइनस जीरो गुड़े 15 तो देखें जब इसे आप हल करोगे एक चीज आप समझो जो सून है इसके पहले ना तो आप धन लगा सकते ना तो रिन लगा सकते हैं, तो इस माइनस को आप बिलकोムा भिलकुल मत दीजिए, इस पर आप दिमाख बिलकुल मत लगाईे, कि यहां पर 2 माइनस हैं, तो हमारा उत्तर प्लस हो जाएगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा आपका उत्तर रिडात्मक ही आएगा और लेकिन रिडात्मक भी क्या आएगा अजब आप जीरो से गुड़ा करेंगे तो आपका गुड़न फल तो जीरो आजाएगा भई आप कितनी भी बड़ी बड़ी संख्याओं को गु गुड़ा एक हजार गुड़ा तीन सो तिरपान गुड़ते जीरो अब जैसे यह जीरो लगा आपकी सारी मेहनत क्या हो गई बेकार हो गई बेकार क्यों हो गई अब जीरो से गुड़ा करोगे तो गुड़न फल तो आपका जीरो आएगा तो इतनी मेहनत करने की जरूरत क् तो वैसे इस सवाल में भी है जब मने गुडन फल की संक्रिया है और बीच में 0 आ गया है तो अंतता है इसका उत्तर क्या आएगा जीरो ही आएगा अब प्लस माइनस के चक्कर में आप पढ़िये ही मत क्योंकि 0 क्या है उसके आगे ना तो प्लस लगेगा ना तो माइनस लगे पर कितने हैं थिए तो हम देख पा रहें सिर्फ एक है तो शंक्या क्या है विशंभा तो उत्तर आपका क्या है गा रिड़ात्मक आएगा तो पहला या लगा लीजिए पहला का माइनस लगा लिजिए तब गुड़ा कर लिजिए तीन टिया नौ ऐसा इसा कोई फर्क नहीं इसे पहले हम तीन से पांचें में करें ऐसा जरूरी नहीं है आप जैसी आपको सुभीधा बने वह ऐसा कर लें या करने पांठ या पंदरा पंदरा तिया पैतालिस माइनस पैतालिस आपका उत्तर हो गया कुछ भी नहीं करना है खाली चिन्द है आप देखिए बस तो देखिए और इसका third part भी देख लिजिए इसमें दे रहा है आठ गुडे माइनस पांच आठ गुडे माइनस पांच और फिर गुडे माइनस 8 तो आप देखिए यहाँ पर जो माइनस की संख्या है वह दो है मनि संख्या सम हो गई तो आपका उत्तर क्या आएगा धनात्मक आएगा एक माइनस यहां लगा है तो उत्तर आपका धनात्मक होगा रिण नहीं लगेगा अब बस आप पहाड़ा पढ़ लीजिए गुड़ा कर लीजिए तो हम क्या करते आट पंचे चालिस चालिस हो गया चा तो आपको प्लस माइनस का ध्यान रखना है अगर माइनस की संख्या सम है तो आपका उत्तर धनात्मक आएगा और उसकी संख्या भी सम है तो आपका उत्तर धनात्मक आएगा अचा सम विसम समझ पार है ना सम विसम समझ लीजिए अगर एक संख्या में माइनस लगा है विसम है दो माइनस अगर आगए सम है तीन माइनस विसम चार माइनस सम तो बहुत आसान है अगर क्यों एक संख्या माइनस लगा है तो यह विसम है अगर दो संख्या वं मैनس लगा है तो संख्या है ठीन में लग गया रिनात्मक उल गया फिर आपका धन तो इसी तरीके से है तो आप पहले दूसरे प्रसुन को हल कर लीजिये एकppy करेंगे चोटा सा प्रस्न है तो देखिए आपका तीसरा प्रस्न क्या कह रहा है करते कीजिए जिसका गुणन फल जिसका गुणनफल माइनस एक के साथ माइनस एक के साथ माइनस एक सो बारा हूँ प्रस्न को आप समझ लीजिए प्रस्न आप समझ जाएंगे तो अब बिल्गुल आसान है कह रहा है वह पूर रांक ग्यात करिये जिसका गुणनफल माइनस एक के साथ माइनस एक सो बारा हो जाए तो इसमें बात समझने किये है कि कह रहा है माइनस एक में हम किस संख्या से गुणा करें कि माइनस एक सो बारा प्राप्त हो जाए देखे रहे वह पूरा रांग ग्यात कीजिए जिसका गुड़न फल माइनस एक के साथ तो माइनस एक के साथ को मतलब माइनस एक के साथ किसी संख्या से गुड़ा करना है आपको और उसके बाद गुडन फल क्या हो जाए माइनस 612 यही बात है कि माइनस एक में किस संख्या से हम गुडा कर दे कि हमारा उत्तर माइनस 612 आ जाए देखे बच्चों जब आप प्रशन को समझेंगे तभी आप प्रशन को हल कर पाएंगे ऐसा नहीं कि जोड घटाने के रूप में सवाल लिखा है अब अब आप जोडना घटाना गुडा करना आप जानेंगे तब ऐसे नहीं हल हो पाएगा प्रशन को आपको पढ़कर समझना भी पड़ेगा तो चले बेहद ही आसान है मैं इसे हल कर रहा हूँ देखिए जब हल करेंगे तो क्या कहते हैं माना माना माइनस एक में यक्स से गुडा करने पर गुडन फल माइनस एकसो बारा होगा देखे हमको मालूम नहीं है उस बहा पूर डांक तो हमने उसके लिए एक चर ले लिया इसी एकस की बैलू हमें ग्याद करनी है एकस से हम माइनस एक में गुडा कर दें तो माइनस एकसो बारा हो जाए अब लेकिन बताइए एकस है क्या एक है दो है दस है बीस है क्या इसकी बैलू क्या है यहीं आपको ग्याद करनी है तब देखिए यहां पर प्रश्णा नुशार प्रश्णा नुशार कह रहा है कि माइनस एक गुड़ते यक्स बराबर माइनस एक सो बारा प्रश्ण में यही कह रहा है ना माइनस एक में हम यक्स से गुड़ा करेंगे तो माइनस एक सो बारा आएगा अब यक्स की बैलुट